Hello everyone, this is Pranjal and you are watching Pathshala Rishikesh. तो आज बात कर रहे हैं हम उत्तराखण्ड पुलिस के Maths और Reasoning सेशन में। अब इसमें अगर आप समझें तो अभी तक हमने क्या कर दिया है, दो सेशन हम कर चुके हैं, दो सेशन नहीं एक सेशन हम कर चुके हैं जिसका नाम है, जिसका नाम है यहाँ पे देखेंगे तो समय और कार्य हम कर चुके हैं, जहां से दो से तीन क्वेश्चन आने के पूरे चांसेस हैं, मार्क्स आपके यहां से पूरे हो जाएंगे। अगर आपने अभी तक हमारा ये सेशन नहीं देखा है, अगर आपने अभी तक हमारा ये सेशन नहीं देखा है तो आप जा करके इसकी चार से पांच lecture हमने किए हैं। Time and Work को समझने में, समझाने में बहुत ही प्यारे तरीके से कोशिशें की हमने कि आपको समझ में आए। आप यहाँ पे जाके इसे देख सकते हैं। आज जो Topic करने वाले हैं, जैसे कि आपने देख भी लिया होगा कि HCF LCM लिखा हुआ है और यहाँ पर मैंने सिलेबस भी लगा दिया कि आपको आइडिया रहे कि कितने Topic हो गए हैं। एक Topic हो गया है और जो दूसरा Topic है वो ये चल रहा है। इस तरह से आपका पूरा सिलेबस होगा, इस तरह से आपने इसे कर लेना है, ठीक है ना। तो चलिए आगे चलते हैं, HCF LCM के Concept को समझते हैं। अपने बोर्ड पे चलते हैं, ब्लैक बोर्ड पे चलते हैं, जहां पर कि हम Concept को समझते हैं कि क्या Concept है। समझिए, HCF, अभी केवल HCF को समझेंगे, फिर LCM को समझेंगे, फिर HCF LCM को साथ में समझ लेंगे कि कैसे हो रहा है कैसे नहीं हो रहा है। मैं मगर पहले HCF को समझते हैं। HCF को हिंदी में कहते हैं महत्तम, महत्तम समापवर्तक, महत्तम समापवर्तक कहते हैं। मतलब क्या होता है HCF का? इंग्लिश वाले जो ये HCF है इसका मतलब होता है हाईएस्ट, ये आपको पता होना चाहिए, highest common multi factor, sorry highest common factor, ठीक है। अब एक एग्जांपल से समझते हैं कि HCF होता क्या है, करता क्या है, क्या है ये। तो एक एग्जांपल के लिए हमने दो नंबर ले लिए, एक नंबर ले लिया एट और एक नंबर ले लिया बारह, एक नंबर लिया एट और एक नंबर ले लिया बारह। आपको कहा जा रहा है कि पहले आप फैक्टर कीजिए, राइट हैंड साइड से पढ़ो, ठीक है, पहले फैक्टर करो। तो आठ के फैक्टर करोगे, दो गुणा गए दो दूनी चार दूनी आठ, बारह, चार आठ हो गया। बारह के करोगे तो दो दूनी चार तिया बारह, ऐसे आप कर सकते हैं। आपने बोला बिल्कुल फैक्टर कर दिए हमने। फिर आपसे कहा जा रहा है कि कॉमन देखो, कॉमन देखो क्या है, दो दोनों में कॉमन है। फिर उसने आगे लिखा है कि हाईएस्ट देखना है, हाईएस्ट का मतलब एक और दो है उसे भी ले लो, उसे भी आपने ले लेना है। It means कि आपका जो HCF हो गया वो हो गया दो गुणा गए दो, बोले तो चार, बोले तो चार। अब परिभाषा की तरफ चलते हैं कि परिभाषा क्या कहती है HCF की, क्या है महत्तम समापवर्तक। HCF बेसिकली वो नंबर है, कौन सा नंबर है? HCF वो बड़े से बड़ा नंबर है जो कि दी गई संख्याओं को डिवाइड कर सकता है, विभाजित कर सकता है, भाग कर सकता है। अब आप 8 और 12 को देखो तो 8 और 12 देखो, एक से दोनों नंबर डिवाइड हो जाते हैं, दो से भी दोनों नंबर डिवाइड हो जाते हैं और चार से भी दोनों नंबर डिवाइड हो जाते हैं। आपने बोला हाँ सर हो जाते हैं, मगर आपको बताना है वो बड़े से बड़ा नंबर, वो हम महत्तम संख्या आपको बतानी है जो दोनों नंबर से डिवाइड हो जाए। तो आप कहेंगे इन सब नंबर में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है जिससे आठ और बारह दोनों डिवाइड हो जाते हैं, विभाजित हो जाते हैं, तो वो हो गया चार। ये जब भी आप महत्तम समापवर्तक देखें तो इसका मतलब है कि आपने समझ लेना है, आपने ये समझ लेना है कि चार से दोनों के दोनों नंबर डिवाइड होंगे। वो बड़े से बड़ा नंबर आपको देखना है जिससे ये दोनों नंबर डिवाइड हो जाए। ऐसे डिवाइड होने के लिए तो एक से दोनों नंबर डिवाइड हो रहे थे, दो से भी दोनों नंबर डिवाइड हो रहे थे, चार से भी दोनों नंबर डिवाइड हो रहे थे। जिस तरीके से, जिस मेथड से हमने ये निकाला, इस मेथड का नाम है फैक्टराइजेशन मेथड। फैक्टराइजेशन मेथड ऐसे आप बचपन में करते थे, फैक्टराइजेशन मेथड से HCF निकालते थे। फैक्टराइजेशन मेथड को अगर हिंदी में कहा जाए तो कहते हैं गुणनखंड विधि। गुणनखंड विधि कौन सी विधि कहते हैं मेरे प्यारे बच्चों? तो आप कहेंगे गुणनखंड विधि। आगे बात समझ में? ऐसे ही आपसे अगर मैं कहूं कि 18 और 16 दो नंबर हैं, इनका HCF बताओ, तो 18 देखो किसके पहाड़े में आता है, 9 दूनी 18, तो 2 गुणा गए 9 को क्या लिख सकते हो, 3 गुणा गए 3, जबकि 16 को क्या लिखोगे, 2 गुणा गए 2 गुणा गए 2 गुणा गए 2, 2 दूनी 4 दूनी 8 दूनी 16। दोनों नंबर में केवल और केवल एक ही नंबर कॉमन है, एक ही नंबर कॉमन है, तो हम इसे कह देंगे कि हमारा जो HCF हो गया वो कितना हो गया है, तो आप कहेंगे सर जी 2 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 2 हो जाएगा। इस तरह से इस क्वेश्चन को हम कर सकते हैं। HCF हमें समझ में आ गया। अब अपनी आंखें बंद करो, अपने आप से पूछो कि HCF क्या होता है, तो आप कहोगे HCF वो बड़े से बड़ा नंबर होता है जो दी गई संख्याओं को डिवाइड कर सकता है। एग्जाम्पल के लिए 8 और 12 को देखना, 8 और 12 दोनों नंबर 1 से भी डिवाइड होते हैं, 2 से भी डिवाइड होते हैं और 4 से भी डिवाइड होते हैं, मगर हमें बड़े से बड़ा नंबर देखना था तो वो सबसे बड़ा नंबर केवल 4 ही है जो इन दोनों नंबर को डिवाइड कर सकता है, इसलिए 4 HCF हो जाएगा। किस तरीके से निकालें तो पहला तरीका हो गया फैक्टराइजेशन मेथड, जिसका एक एग्जाम्पल मैंने यहां पर भी करके दिखाया है। ठीक है, अब सवाल ये उठता है कि सर गुरुजी अगर कोई ऐसा नंबर आया जब फैक्टर ना कर पाए तो कौन सी दूसरी विधि होगी? दूसरी विधि है डिवीजन। डिवीजन मेथड, डिवीजन मेथड या भाग विधि। क्या है इसका नाम? भाग विधि नाम है। भाग करना है, कौन से नंबर को ले रहे हैं? उन्हीं दोनों नंबर को ले रहे हैं। जैसे उसने आपसे कहा आठ और बारह का HCF बताओ, तो आपने कहना है कि आठ से बारह को, छोटे नंबर से बड़े नंबर को भाग कर दूंगा। भाग कर दो, आठ एकम आठ, कितना बच गया? चार बच गया। अब जो ये बचा है ना, इससे इस वाले नंबर को डिवाइड करना है, ये ध्यान रखना बस। आठ से जब चार को भाग करोगे, आठ दो चौके आठ, तो आपने कहा कट गया, मतलब लास्ट में जिस नंबर से डिवाइड हो रहा होगा वही आपका HCF हो जाएगा। दूसरी विधि कौन सी है? भाग विधि है। कब लगानी है? जब आप फैक्टर नहीं कर पा रहे हो, जब आपको फैक्टर नहीं दिख रहे हैं, तब आप कौन सी विधि लगाएंगे? भाग विधि लगाएंगे। गुणनखंड नहीं कर पा रहे हो तो भाग विधि लगाओ। आगे ये वाली बात भी समझ में। तीसरा मेथड है difference method. Difference difference method, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट यही मेथड है, डिफरेंस मेथड या अंतर्विधि। अंतर्विधि, इसी पे बेस्ड सारे सवाल करेंगे और इसी मेथड को आपने ध्यान में रखना है, याद कर लेना है, इसी मेथड को आपने याद कर लेना है अगर मेरी बात मानोगे तो। अंतर्विधि में क्या करेंगे, आठ और बारह दो नंबर दिए हुए हैं, आपने क्या करना है, क्या निकालना है, HCF निकालना है, तो दोनों का अंतर करो। कितना आ गया अंतर? चार आ गया। चार से चेक करो कि ये आठ डिवाइड हो रहा है, आपने बोला हाँ हो रहा है। बारह को डिवाइड करके देखो इसी चार से, हाँ हो रहा है। दोनों नंबर डिवाइड हो रहे हैं तो आपका HCF सीधे सीधे कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। इस तरीके को आप याद करें और धड़ल्ले से आप सवाल कर पाएंगे, धड़ल्ले से आप सवाल कर पाएंगे कि क्या होगा। आई बात समझ में? आपने बोला बिल्कुल सही समझ में आ रहा है हमें, यही वो मेथड होगा जिससे हम जल्दी सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, तो तीन मेथड पढ़ लिए, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। HCF क्या होता है? HCF वो नंबर होता है जो दी गई संख्याओं को डिवाइड कर दे, वो बड़े से बड़ा नंबर होता है जो दी गई संख्याओं को डिवाइड कर ले। एग्जाम्पल के लिए हमने कहा आठ और बारह दोनों नंबर किसी एक नंबर से डिवाइड हो सकते हैं, वो वन है, दो है और चार है, मगर वो बड़े से बड़ा नंबर कौन सा होगा? तो आप कहेंगे सर चार होगा। चार से आठ भी डिवाइड होता है और बारह भी डिवाइड होता है, इसलिए ऐसे नंबर का जो HCF होगा वो चार हो जाएगा। कौन से कौन से मेथड हमने पढ़ लिए? पहले मेथड का नाम है फैक्टराइजेशन मेथड। हम फैक्टर करेंगे, कॉमन देखेंगे, जो जो कॉमन होगा वो सब HCF में ले लेंगे। दूसरा मेथड हमने पढ़ा भाग विधि। कब लगानी है भाग विधि? तो आप कहेंगे सर हम भाग विधि तब लगाएंगे जब हम फैक्टर नहीं कर पा रहे हैं, गुणनखंड नहीं कर पा रहे हैं, तो हम भाग कर लेंगे, भाग करने से आ जाएगा। तीसरा जो मेथड है जिसका नाम हमने दिया है डिफरेंस मेथड। डिफरेंस मेथड में क्या करेंगे, दोनों नंबर का डिफरेंस करेंगे, फिर दोनों नंबर्स को चेक करेंगे कि चार से भाग हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर भाग हो रहा है तो यही क्या हो जाएगा, HCF हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सीधे आगे बढ़ गए हम बहुत ज्यादा। हाँ, क्वेश्चन नंबर वन देखिए। क्वेश्चन नंबर वन में कह रहा है दो चार दस, दो चार दस, इनका HCF बताओ। तो आपने बोला सर यहाँ पे तो तीन नंबर दे दिया, आत्मा कांप सकती है। मैं कहूंगा नहीं कांपेगी, सबका डिफरेंस करो, दो आ गया, छह आ गया, और यहां देखोगे आठ आ गया, आठ आ गया डिफरेंस। तो आपने क्या करना है, डिफरेंस देखना है, और डिफरेंस क्या होना चाहिए, सबसे कम होना चाहिए। ठीक है, सबसे कम डिफरेंस कौन सा है, दो है। दो से देखो ये दो डिवाइड होता है, आपने बोला हाँ होता है। ये चार डिवाइड होता है, हाँ होता है। ये दस डिवाइड होता है, हाँ होता है। तो HCF कितना आ जाएगा, आप बोलेंगे गुरुजी आ जाएगा दो। कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। अगला देखो जी, चार सोलह चौबीस, चार सोलह चौबीस, डिफरेंस किया बारह आ गया, डिफरेंस किया आठ आ गया, डिफरेंस किया कितना आ गया, बीस आ गया, बीस आ गया। सबसे कम कौन सा नंबर है, आठ है, डिफरेंस आठ है। आठ से जब चार को डिवाइड करने जाओगे तो चार क्या कहेगा, अबे ओए मुझे कैसे कर सकता है तू डिवाइड, मैं तो तुझसे भी छोटा हूं। समझ रहे हो, आठ से जब आप चार को डिवाइड करोगे तो चार कहेगा अबे ओए मुझे कैसे कर सकता है तू डिवाइड, मैं तो तुझसे भी छोटा हूं। तो या तो डिफरेंस हो और डिफरेंस से भी कोई छोटा नंबर है तो उसी को HCF मान लो। मान लिया आपने कि चार ही है वो HCF आपका। क्यों कर रहे हैं, क्योंकि डिफरेंस से छोटा नंबर है, डिफरेंस से भी छोटा कोई नंबर है तो उसे HCF मान के अब आपने डिवाइड करना है। तो चार से जब चार को डिवाइड करते हो आप बोलोगे हो जाएगा, चार से सोलह को डिवाइड करते हो हो जाएगा, चार से चौबीस को डिवाइड करते हो तो हो जाएगा। आप बोलेंगे बिल्कुल सही समझ में आ गया। सबसे पहले क्या करना है, डिफरेंस निकालना है। डिफरेंस से अगर छोटा कोई नंबर हो गया तो उसी नंबर को HCF मान के डिवाइड करना है। ये प्रोसेस करनी है, बहुत जल्दी आंसर आना है। ठीक है, अगला देखो जी, अगला कौन सा है, अगला है चौबीस छत्तीस बहत्तर। डिफरेंस करोगे, आपने बोला बारह आ गया, फिर आपने कहा छत्तीस आ गया, फिर यहां देखोगे अड़तालीस आ गया। सबसे छोटा नंबर कौन है, बारह है। बारह से चौबीस डिवाइड होता है, आपने बोला हाँ होता है। बारह से छत्तीस डिवाइड होता है, आपने बोला हाँ होता है। बारह से बहत्तर डिवाइड होता है, आपने बोला हाँ होता है। तीनों के तीनों नंबर किससे डिवाइड हो जाते हैं, तो आपने कहा बारह से डिवाइड हो जाते हैं, इसलिए HCF क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा।
जो कॉन्सेप्ट वो क्वेश्चन में पूछेगा वही मैंने डेफिनेशन बना के आपके सामने परोस दी है, ताकि जब आप क्वेश्चन में जाओ तो आपको रटना ना पड़े, आपको समझ में आ जाए कि यार ये सवाल तो ऐसे होता है। अगला देखो जी, अगले में क्या है, 100, 300, 800, ठीक है। इनका डिफरेंस किया कितना आ गया, 200 आ गया। इनका डिफरेंस किया कितना आ गया, 500 आ गया। इनका डिफरेंस किया कितना आ गया, आपने बोला 700 आ गया। फिर सबसे छोटा नंबर 200 है, 200 से 100 को डिवाइड करने जाओगे तो वो क्या कहेगा, वो कहेगा अबे ओए तू कैसे मुझे डिवाइड कर सकता है, मैं तो तुझसे छोटा हूं ना, मैं करूंगा डिवाइड। समझ रहे हो बात? वो डिवाइड करेगा तो आप क्या करेंगे, 200 को नहीं लेंगे, 100 को लेंगे। ये वाली लाइन फिर से पढ़ना है, यहां पे भी, इस वाले क्वेश्चन में भी समझाई है मैंने और इसमें भी समझा रहा हूं। सबसे कम डिफरेंस आया 200, 200 में अगर 100 को डिवाइड करने जाएगा तो 100 क्या कहेगा, अबे ओए तू मुझे कैसे डिवाइड कर सकता है, मैं तो तुझसे भी छोटा हूं। तो छोटा है तो बोलेगा ठीक है तू ही डिवाइड कर 100 से। फिर आप किससे चेक करोगे, 100 से। 100 से 100 को डिवाइड कर सकते हो, आप बोलोगे हाँ कर देंगे। 100 से 300 को कर दोगे, आप बोलोगे हाँ कर देंगे। 100 से 800 को कर दोगे, आप बोलोगे हाँ कर देंगे। तो 100 आपका HCF हो जाएगा। हो जाएगा? आपने बोला बिल्कुल हो जाएगा। थोड़ा सा ये रब कर देते हैं ना, सिस्टम हमारा प्यारा है। देखिए अब आगे पांचवें क्वेश्चन पे क्या कह रहा है, 105, 135 और 225, यही कह रहा है, 105, 135 और 225। आपने जब डिफरेंस किया तो कितना आया, 30 आया। यहां जब आपने डिफरेंस किया तो बहुत ज्यादा है, 30 से ज्यादा है। फिर यहां डिफरेंस किया, ये तो कर ही चुके थे, यहां डिफरेंस किया तो आपने बोला ये भी 30 से ज्यादा है। तो एक चीज तो आपको कंफर्म हो गई, अगर डिफरेंस आपको दिख रहा है कि ज्यादा है तो करने की जरूरत नहीं है। किससे ज्यादा दिख रहा है, 30 से ज्यादा दिख रहा है। कम डिफरेंस है तो उसे तो कर लो भैया, 30 आ रहा है। तो 30 से जब आप इसे डिवाइड करने जाओगे 105 को तो नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, समझो इसे क्यों नहीं होगा। 30 से जब आप 105 को डिवाइड करते हो तो 30 का पहाड़ा पड़ता हूं, 30 एकम 30, 30 दूनी 60, 30 तिया 90, 30 चौके 120, 30 पंजे 150। आपने कहा इसके पहाड़े में तो शून्य आएगा ही आएगा लास्ट यूनिट डिजिट में, मगर यहां पे तो किसी भी नंबर में क्या नहीं है, शून्य नहीं है, और ना ही इस डिफरेंस से छोटा कोई नंबर है। ऐसे केस में क्या करें मेरे प्यारों, जब ये इनको डिवाइड नहीं कर पा रहा है ना, तो इस 30 को चेक करो कि क्यों नहीं कर पा रहा होगा, इसके फैक्टर करो। फैक्टर कैसे करना है, ऐसे नंबर में ब्रेक कर दो, छः इंटू पाँच, छः को क्या लिखोगे भैया, दो गुणा गए तीन गुणा गए पाँच। अब आपने चेक किया, पाँच, पाँच से चेक करते हैं पहले, पाँच से ये डिवाइड होता है, ये डिवाइड होता है, ये डिवाइड होता है, मतलब पाँच तो ओके है। फिर तीन से चेक किया, तीन से ये डिवाइड हो जाता है, ये डिवाइड हो जाता है, ये डिवाइड हो जाता है। आपने बोला ये भी डिवाइड हो रहा है, तीन और पांच दोनों से तो डिवाइड हो रहा है, मगर दो से डिवाइड नहीं होते हैं। दो से ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, तो इस दो को बाहर करो। दो को बाहर करो का मतलब है तीन और पांच को लो, तीन गुणा गए पांच बोले तो पंद्रह आंसर हो जाएगा। इनका जो HCF होगा वो पंद्रह हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ रहा हो। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, और क्या करें, एक और बार देखें, एक और बार देखें। PDF के ही क्वेश्चन है, जो PDF मैं देने वाला था आपको उसी के क्वेश्चन है, और PDF आपको मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल Pathshala Rishikesh में। HCF LCM basic जो है, ऐसे सर्च करना फाइल पे जाके, ये PDF मिल जाएगी HCF LCM की। ये PDF download कर लेना, इसमें HCF के सारे क्वेश्चन है। वैसे भी यहाँ पे हमने लिख दिए हैं, दस क्वेश्चन यहाँ लिखे हैं, वहाँ बारह तेरह चौदह होंगे, बस इतना ही फर्क है। देखो क्या है HCF LCM basic. दो सौ दस को अगर आप देखोगे तो आपने देखा दो सौ दस, दो सौ सत्तर और नौ सौ, दो सौ दस, दो सौ सत्तर और नौ सौ डिफरेंस किया। आपने कहा सर जी यहाँ आ गया साठ, यहाँ करूं क्या? आपने बोला नहीं साठ से ज्यादा आएगा। यहाँ डिफरेंस करूं क्या? नहीं, आपने बोला साठ से ज्यादा आएगा। जब आपको ऐसा दिख रहा है ना, डिफरेंस मत करो, फिर डिफरेंस कर लिया आपने साठ आ गया, और नंबर्स के बीच में डिफरेंस मत करो। जो सबसे छोटा डिफरेंस था वो मिलना था, वो आपको मिल गया है। कितना मिल गया? साठ मिल गया। अब एक चीज देखो, साठ से क्या ये नंबर डिवाइड होता है? साठ का पहाड़ा आता है? आपने बोला हाँ आता है। कैसे आता है मैं बताता हूं ना। साठ एकम साठ, साठ दूनी एक सौ बीस, साठ तीन एक सौ अस्सी, साठ चौके दो सौ चालीस। तो आपने बोला ये तो डिवाइड नहीं हो रहा। जैसे ही डिवाइड ना हो, डिफरेंस से डिवाइड ना हो, तो डिफरेंस को तोड़ो। जो तुम्हारी बात नहीं मानेगा उसे तुम तोड़ोगे। ऐसा इसमें करना है, डिफरेंस को तोड़ो। साठ को तोड़ा आपने, साठ को क्या तोड़े? पंद्रह आता है, तीन पंजे पंद्रह, चौके साठ। आपने बोला तीन से कटते हैं क्या ये सारे नंबर? हाँ कटता है, कटता है, कटता है। तीन की डिविजिबिलिटी कैसे चेक करते थे? जोड़ करके। देखो यहां जोड़ोगे दो और एक तीन होता है, कट जाता है। दो और सात नौ होता है, कट जाता है। नौ है, कट जाएगा। जोड़ना है, है ना। अंकों का योग देखते हैं, तीन से डिविजिबिलिटी देख रहे हैं तो अंकों का योग देखो, अंकों का योग देखो। और पांच के लिए केवल यूनिट डिजिट देखो, यूनिट डिजिट देखो, यूनिट डिजिट देखो। तो पांच से तो हो रहा है, तीन से भी हो रहा है और पांच से भी हो रहा है, तीन से भी हो रहा है, पांच से भी हो रहा है। अब चार से करेंगे, चार से जब आप डिवाइड करने आए तो आपने देखा ये नंबर चार से डिवाइड नहीं हो रहा है। अब चार को आपने देखा चार में ऐसा क्या है, तो आपको मालूम चला चार अकेला नहीं है, चार के अंदर दो दो हैं, चार के अंदर क्या है, दो दो हैं। जब पूरा चार, जब मैंने ये पूरा चार लिया, ये मान लो ये पूरा चार है, तो चार के अंदर क्या है, दो दो हैं। इन दो दो से जब मैं डिवाइड करने गया तो डिवाइड नहीं हो रहा, तो मैं क्या करूंगा, एक दो को हटाऊंगा। अब चेक करूंगा क्या इस दो से हो रहा है डिवाइड, तो मैं जब दो से इस नंबर को डिवाइड करता हूं, किन नंबर को, 210 को, 270 को और 900 को, तो डिवाइड हो जाता है, तो डिवाइड हो जाता है। और अगर डिवाइड हो जाता है तो ये एक दो को पकड़ लो, केवल एक दो को पकड़ो, तो आपने कहा तीन पंजे पंद्रह दूनी तीस, आपका जो HCF हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। नोट जरूर करते रहना साथ के साथ, है ना। अब अगले पे आ जाएं, सातवां क्वेश्चन नहीं किया मैंने, सातवां क्वेश्चन आपने करना है, मैं आठवां कर रहा हूं, ठीक है। और सातवें का कमेंट करके बताओ कि आंसर क्या निकाल रहे हो, कमेंट करो कि आपने कितना आंसर निकाला है। आठवां क्वेश्चन देखो जी, वन टू थ्री, डिफरेंस किया वन आया, वन से क्या ये डिवाइड हो जाता है, आपने बोला हाँ, ये डिवाइड हो जाता है, हाँ, ये डिवाइड हो जाता है, हाँ, तो HCF कितना आ गया, वन आ गया। HCF जब जब पढ़ रहे हैं तो एक डेफिनेशन जो आपने याद रखनी है, क्या है वो डेफिनेशन, कि HCF वो नंबर होता है जिससे सारे के सारे नंबर डिवाइड हो जाते हैं। HCF वो बड़े से बड़ा नंबर होता है जिससे दिए गए सारे नंबर डिवाइड हो जाते हैं। जैसे वन टू थ्री का जब HCF पूछा गया तो वन जो है, वन से वन टू थ्री तीनों डिवाइड हो जाते हैं। वन से बड़ा कोई और नंबर नहीं हो सकता जो इन तीनों नंबर को डिवाइड कर दे। अगर चार दे दे तो चारों को डिवाइड कर दे, पांच दे दे तो पांचों को डिवाइड कर दे, ठीक है। निकालने के तरीके क्या हैं, ये निकालने के तरीके। फिर आपने देखा कि 89, 97 और 101, सबसे कम डिफरेंस यहां से आएगा चार। चार से ये कोई भी नंबर डिवाइड नहीं होगा, तो चार को तोड़ा आपने, दो गुणा का दो है, आपने बोला दो से भी कोई नंबर डिवाइड नहीं हो रहा है, कोई भी नंबर से डिवाइड नहीं हो रहा, जो किसी से डिवाइड नहीं होता, जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होता है, उसका भगवान होता है। और भगवान एक है, एक से सारे के सारे, ये नंबर भी होगा, ये नंबर भी होगा, ये नंबर भी होगा, सारे के सारे नंबर हो जाएंगे। तो HCF जो हो जाएगा इसका वो वन हो जाएगा। इन तीनों नंबर का जो HCF है वो वन हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, अस्सी, दो सौ चालीस और तीन सौ साठ। आपने कहा कि सबसे कम डिफरेंस इन दोनों का बीच में डिफरेंस, इन दोनों के बीच में डिफरेंस किया एक सौ बीस आ गया, इन दोनों के बीच में किया हाँ एक सौ साठ आ गया, इन दोनों के बीच में किया तो बहुत ज्यादा आ रहा है, इसे लेने की जरूरत नहीं है। तो सबसे कम जो डिफरेंस है वो कहां से मिल रहा है, आपने कहा यहां से मिल रहा है, एक सौ बीस से मिल रहा है। तो एक सौ बीस से जब आप डिवाइड करने जाओगे तो अस्सी को जब डिवाइड करने जाओगे तो जैसे ही एक सौ बीस अस्सी के बाद जाएगा बोलेगा कि भाई मैं तुझे डिवाइड करता हूं, तो एक सौ बीस अस्सी को देख के 80 120 को देख के बोलेगा अबे तू तो मुझसे बड़ा है, तू क्या मुझे डिवाइड करेगा, मैं तुझे डिवाइड करूंगा, मैं तुझे डिवाइड करूंगा। तो आप क्या करें, HCF मान के चलें 80 और चेक करना है, बिना चेक किए हुए मेरे प्यारे बच्चों आंसर नहीं कहना। 80 से जब आप 80 को डिवाइड करते हो हो जाता है, 80 तिया 240 होता है, मगर 80 के पहाड़े में 360 नहीं आता। तो 80 को ब्रेक करना है, 80 को ब्रेक करके नीचे लिख रहा हूं, 16 पंजे 80 होता है। फिर आपने 5 से चेक किया, 5 से ये डिवाइड हो जाता है, ये डिवाइड हो जाता है, ये डिवाइड हो जाता है। आपने बोला 5 से तो हो रहा है मगर 16 से नहीं हो रहा डिवाइड, कहने का मतलब ये है, समझ रहे हो। तो 16 को अगर आप समझें तो 2 दूनी 4 दूनी 8 दूनी 16, मतलब उसके पास कितने दो हैं, आपने कहा उसके पास टोटल 4 दो हैं। उसके पास टोटल कितने दो हैं, तो आपने कहा उसके पास टोटल 4 दो हैं। आपने एक दो को हटाया, 16 में से एक दो हट गया, डिवाइड कर दिया तो कितना बचा, 8 बचा। 8 डिवाइड कर रहे हैं ना, मल्टीप्लाई में होंगे, 2 दूनी 4 दूनी 8 दूनी 16, एक दो हट गया तो 2 दूनी 4 दूनी 8, 8 से चेक करना है क्योंकि 16 से तो नहीं हो रहा। 8 से क्या, 8 से 80 डिवाइड होता है, आपने बोला हाँ होता है। 240 डिवाइड होता है, हाँ होता है। 360 होता है, 8 से करके देखो, 8 चौके 32, 8 45, तो आपने बोला हाँ होता है। 8 और 5 दोनों से होता है, का मतलब है गुणा करेंगे और आपके पास मेरे प्यारों आंसर आ जाएगा 40, आंसर आ जाएगा 40। ठीक है, तो इस तरह से आपने ये वीडियो एक और बार देखनी है, क्लास में भी देखी, यहाँ पे भी देखी, रिवीजन हो जाएगा और चीज़ें सही से समझ लेनी है। एक चीज़ जो आपने याद रखनी है HCF LCM के बारे में वो ये है कि HCF वो बड़े से बड़ा नंबर होता है जो दिए गए नंबर्स को क्या कर देता है, तो आप बोलेंगे डिवाइड कर देता है। क्या कर देता है, तो आप कहेंगे डिवाइड कर देता है, ये याद रखना। ठीक है, चलो फिर ठीक है, थैंक यू वेरी मच। कल फिर मिलेंगे LCM के कॉन्सेप्ट के साथ, LCM के कॉन्सेप्ट के साथ मिलेंगे कल। HCF LCM पहला Topic है ये, मतलब हमारे हिसाब से तो दूसरा है, मगर सिलेबस में जो लिखा हुआ है उस हिसाब से पहला Topic है। ठीक है, तो ये कर दिया हमने, कर दिया। फिर क्वेश्चंस लेके आएंगे, HCF का कॉन्सेप्ट समझा, फिर LCM का कॉन्सेप्ट समझेंगे, फिर क्वेश्चंस करेंगे, तो कहीं कोई दिक्कतें नहीं आने वाली, चीज़ें बड़ी आसान लगने वाली हैं। HCF को समझ गए, आज बस HCF HCF जपो, जैसे राम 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 जपते हैं, कृष्ण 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 जपते हैं, राधे कृष्ण राधे कृष्ण, वैसे ही आप आज केवल HCF HCF जपो। आज का दिन HCF को दे दो, HCF आपको खुद को दे देगा। समझ में आ रही है बात? चलो फिर ठीक है, thank you very much, have a nice day. और कमेंट करो एक क्वेश्चन जो मैंने कहा है आपसे, क्वेश्चन नंबर 7, इसका एल HCF कितना होगा, HCF कितना होगा, कमेंट जरूर करें। थैंक यू वेरी मच, कल मुलाकात।